वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SIDBI के बारे में। SIDBI बेसिकली आपके पास क्या है, small industrial development bank of India. नाम से क्या पता चल रहा है, जो स्मॉल इंडस्ट्रीज होती है उनके विकास के लिए एक बैंक बनाया गया है। तो ये कब एस्टेब्लिश किया गया था? ये 1990 में। क्रोनोलॉजी में बहुत बार आपसे पूछा जाएगा तो याद रखो, चाहे अपनी डेट ऑफ बर्थ से चाहे किसी और की डेट ऑफ बर्थ से, कैसे भी याद रखो कि SIDBI 1990 में बना था। ये under an act of the Indian parliament act as the principal financial institution. किस चीज़ के लिए? एक तो ये प्रमोशन इसका काम है, फाइनेंस करना, development of the micro small and medium enterprise, promote finance and development MSME का, ठीक है। प्राइमरी फंक्शन इसका है पैसा देना, provide finance and promoting the growth of small scale and medium industries in the country. ये लोन देता है, टर्म लोन देता है, वर्किंग कैपिटल लोन देते हैं, तो ठीक है। जब भी SIDBI के बारे में ऐसी कोई स्टेटमेंट्स होगी कि लोन देते हैं, टर्म लोन देते हैं, वर्किंग लोन देते हैं, तो ठीक है, ये सब देते हैं। SIDBI लोन कैसे देते हैं? Indirect lending, direct lending, fund of funds, promotion and development facilitator और financial assistance for the setting up of the new enterprise. तो ये भी ध्यान में रखना है कि फाइनेंशियल असिस्टेंस देते हैं, ये नए एंटरप्राइज को भी देगा, ठीक है। मोर ओवर जो SIDBI के शेयर्स है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास मैक्सिमम 20% शेयर है, बाकी 22 अदर इंस्टीट्यूशंस है, पब्लिक सेक्टर बैंक है, कंपनीज है, इंश्योरेंस कंपनीज हैं, उनके पास है, ठीक है। तो SIDBI के मैक्सिमम शेयर किसके पास है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास है। ध्यान देने वाली बात यह है कि आरबीआई का कोई भी रोल नहीं है SIDBI के शेयर्स में, आरबीआई का कोई भी रोल नहीं है SIDBI के साथ। तो ये SIDBI के बारे में छोटी सी इंफॉर्मेशन है। पहली चीज आपको याद रखनी है 1990। दूसरी चीज आपको याद रखनी है कि इसका प्राइमरी फंक्शन होता है फाइनेंसिंग प्रोवाइड करना, जैसे मर्जी करें, इनडायरेक्ट डायरेक्ट लेंडिंग जैसे मर्जी करें। फिर है कि सबसे तीसरी चीज है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास इसका मैक्सिमम शेयर है 20%, पूरा 100% भी नहीं है, 20% है, और आरबीआई के पास इसके कोई भी शेयर्स नहीं।